अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो चीज़ हम पढ़ने जा रहे हैं Readers Theatre in earlier setting के अंदर, वो दो चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि how to engage families in a reader theatre. Parents को कैसे मोटिवेट किया जाए कि वो बच्चों को घर में प्रैक्टिस करवाएं। नंबर टू, कि हमारे पास जब भी हम कोई परफॉर्मेंस करने लगते हैं तो we need a audience, और audience itself is a very big motivating factor to practice any theatre, any drama, any performance. क्योंकि जब हम परफॉर्म करते हैं ऑडियंस के सामने और जब वहाँ से हमें तालियों की आवाज़ आती है और अप्रिसिएशन आती है तो वो हमारा कॉन्फिडेंस बूस्टअप करती है। सो let's see कि why these two things are important और टीचर्स क्या कर सकते हैं to get best out of them. Number one, engaging families. So families को इंगेज करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि सबसे पहले आप स्टूडेंट्स को आ, वो तमाम की तमाम मटेरियल, चीज़ें, कहानियाँ स्पेसिफाई करें जो वो घर जाके अपने पेरेंट्स के साथ प्रैक्टिस करेंगे। आ, घर में जितने भी आपके बड़े मेंबर्स होते हैं, फादर हो सकता है, मदर हो सकता है, ग्रैंड पेरेंट्स हो सकते हैं, कोई खाला हो सकती हैं या मामू हो सकते हैं, आ, या कोई भी अंकल एंड आंट या बड़े बहन भाई। आ, घर के तमाम फैमिली मेम्बर्स जो हैं बच्चे की मदद कर सकते हैं उसकी रिहर्सल में, उसकी डिलीवरी में और उसको प्रैक्टिस कराने में। सो, बुनियादी तौर पे ये जो लिटरेसी प्रोग्रेस है ये फैमिली और स्कूल और बच्चे, ये तीनों का कॉम्बिनेशन है जिसके लिए ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर हैं जो बच्चों को हेल्प आउट करते हैं तमाम स्किल्स को अच्छे तरीके से अपने अंदर डेवलप करने में। सो, टीचर्स क्या कर सकते हैं कि कॉपीज़ भेज सकते हैं, स्टोरीज़ की स्क्रिप्ट भेज सकते हैं, या कहानियाँ हैं तो उसमें हाईलाइट कर सकते हैं, मार्क कर सकते हैं कि कौन सा पॉइंट है जो बच्चों ने पढ़ना है Readers Theatre में, या ये उनके डायलॉग्स हैं। आ, अगर बच्चे बहुत छोटे हैं तो उनकी गाइडेंस जो पेरेंट्स हैं उनको हमें इन्फॉर्म करना पड़ता है कि ये किताबें हैं, और उसके बाद हमें उन्हें बताना पड़ता है कि how you need to plan reader theatre activities at home. उसके तरीक़ेकार क्या हो सकते हैं। नंबर वन कि पेरेंट्स जो हैं बच्चों को वो कहानियाँ पढ़ के सुनाएं और बच्चों को बार बार उन्हें कहें कि हमें कहानी पढ़ के सुनाओ, जब बच्चों का मूड हो, जब वो मोटिवेटेड हो, तो वो कहानियाँ रिहर्सल करते रहें बच्चों को बाकायदा रीड अलाउड करके, ताकि बच्चों को जो वर्ड्स हैं उनको प्रोनाउंस करना आए, जुमलों को एक्सप्रेशन से अदा करना आ जाए, जैसे कि उन्हें पेरेंट्स गाइड कर रहे हैं और स्कूल में टीचर्स और उनके सिबलिंग्स और पीयर्स गाइड कर रहे हैं। रीडिंग अलाउड स्टोरी टेलिंग है, रीडिंग अलाउड है बाआवाज़ बुलंद पढ़ना, उस कहानी को आ, एक एक्सप्रेशन के साथ पढ़ना, उस स्टोरी को ड्रामाटाइज करके देखना।
बाकायदा परफॉर्म करके देखना। सो पेरेंट्स या सिबलिंग्स या जो भी घर में बड़े लोग हैं जिनको आ, लगता है कि they can do it with their children और द किड्स एट होम, वो क्या कर सकते हैं, ये बाकायदा ड्रामेटिक एक्टिविटी घर में कर सकते हैं, डिफरेंट परफॉर्मेंसेस कर सकते हैं, बच्चों के साथ उसको बार बार ट्राई कर सकते हैं और इसकी रिहर्सल कर सकते हैं। आ, दूसरी और इम्पॉर्टेंट चीज़ एक और आ जाती है कि पेरेंट्स का या सिबलिंग्स का या जो भी आपका गाइडेंस है, बच्चों का गाइडर है, उसके लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो बच्चों से डिस्कशन ज़रूर करे कि जो करेक्टर उन बच्चों ने परफॉर्म करना है Reader Theatre में वो है क्या, उसकी शक्ल कैसी है, वो बोलता कैसा है, उसका पर्सनालिटी कैसी है, उसका मूड कैसा है, उसकी आवाज़ की टोन कैसी है, आ, उस प्ले के अंदर वो करेक्टर के इमोशंस कैसे हैं, क्या वो प्रोटागोनिस्ट है या एंटागोनिस्ट है, किस किस्म का वो करेक्टर है। तो जब हम बच्चों से डिस्कस करते हैं तो बच्चों को भी करेक्टर की डेप्थ का पता चलता है और वो बेहतर तरीके से उस करेक्टर को समझ सकते हैं। अगर घर के बड़े बच्चों के साथ डिस्कस करते हैं तो बड़ों को भी कैरेक्टर समझ आ जाती है कि बच्चों को कैरेक्टर क्या समझ आ रही है, एक अच्छी कम्युनिकेशन बिल्डअप होती है और छोटे बच्चे बड़ों की डिस्क्रिप्शन से, आ, उनके एक्सप्रेशन से बहुत सी बातें समझ जाते हैं। टीचर्स को चाहिए कि वो छोटे बच्चे के पेरेंट्स को इन्फॉर्म करें कि कौन सी किताबें हैं जिसे वो प्लान आउट कर रहे हैं, यानी Reader Theatre। इनकरेज करें पेरेंट्स को कि वो घर में इन कहानियों को बच्चों के साथ प्रैक्टिस करें, अब आवाज़ बुलंद पढ़ें, स्टोरी टेलिंग करें, स्टोरी एनेक्टमेंट करें और डिस्कशंस में लेकर आएँ। फैमिलीज़ को इन्वॉल्व करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट रीज़न ये है to promote a literacy rich environment घर के अंदर भी। सो, स्कूल तो है ही लिटरेसी रिच इन्वायरमेंट, लेकिन घर के अंदर भी इस इन्वायरमेंट का मौजूद होना ज़रूरी है जिसमें पेरेंट्स और बच्चे और सिबलिंग्स या बड़े आपस में एक टाइम निकालें और एक अच्छा और क्वालिटी टाइम इकट्ठे गुजारें, जिसमें वो एक्टिविटीज़ करें, जिसमें वो एक, आ, इस किस्म की बातें करें जिससे बच्चों की मल्टीपल स्किल्स जो हैं वो डेवलप हो जाएं। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि we are actually performing for some audience. So बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है Reader Theatre का वो ये है कि इसे कौन देखेगा। तो बच्चे जो मोटिवेटेड होते हैं वो इसलिए मोटिवेटेड नहीं होते कि कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है या वो स्टेज बहुत इंटरेस्टिंग है या उनका पीयर ग्रुप और दोस्तों के साथ उन्हें खेलने का मौका मिल रहा है या वो टीचर से इंटरेक्शन कर रहे हैं, बल्कि बहुत अहम फैक्टर ये होता है कि they are performing in front of some audience जो उन्हें देखेगी, क्लैपिंग करेगी, अप्रिशिएट करेगी और ज़बरदस्त किस्म की आ, उनको कमेंट्स देगी। So audience is the biggest motivator factor in a performance. So इसके लिए हमें चाहिए क्या? आ, इसके लिए हमें ये चाहिए कि जब भी हम कोई चीज़ लिख रहे होते हैं बुनियादी तौर पे, इवन के बहुत छोटे बच्चे, आप गौर कीजिएगा कि वो बेहतरीन लिखते हैं जब उन्होंने अपने फ्रेंड्स को पढ़ाना हो या जो उनके ग्रुप में उनको प्रेजेंट करना हो या रीड आउट करके सुनाना हो। अगर वो लिख रहे हैं कि अगर कोई बड़ा पढ़ेगा तो उनका इंटरेस्ट लेवल कम हो जाता है। इसी तरह बच्चों का इंटरेस्ट लेवल बढ़ जाता है जब उन्हें पता चलता है there would be any audience जो हमें देखने जा रही है।
So that is good कि जब हम कभी भी ऑडियंस के लिए लिखते हैं we give our full energy to it. जब हम परफॉर्म करते हैं we give our full energy to that performance. So छोटे बच्चे जो हैं बुनियादी तौर पे uh, उनके लिए थोड़ा ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब ऑडियंस उनके सामने आती है तो कई बच्चे स्टेज पे आके डर जाते हैं या उनसे बोला नहीं जाता, दे लॉस्ट देयर वर्ड्स, और वो जल्दी से भूल जाते हैं या खौफजदा हो जाते हैं या वो शाय होते हैं। तो इट इज़ गुड कि जिन लोगों को आप एज अ ऑडियंस बुला रहे हैं आ, वो वो लोग हों जिन्हें बच्चे जानते हों, बहुत ही ज़्यादा बड़ा ग्रुप ना हो, जिससे उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, उनके बहन भाई हो सकते हैं, आ, वो बच्चे हो सकते हैं जो उनकी साथ वाली क्लास में पढ़ते हैं, और वो बच्चे भी हो सकते हैं जो कि एक्चुअली पार्टिसिपेट नहीं कर रहे पर वो उनके क्लास फेलोज़ हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो टीचर्स हो सकते हैं जिनसे उन्होंने पिछली ग्रेड में पढ़ा है, या वो टीचर्स जिनको वो जानते हैं पर वो उन्हें पढ़ाते नहीं। तो ये तमाम लोग बहुत ही अच्छी ऑडियंस और बहुत ही रिस्पॉन्सिबल ऑडियंस बन सकते हैं। सो ऑडियंस के साथ एक चीज़ जो आती है वो आती है अप्रिसिएशन। तो हर बंदा चाहता है कि जो वो काम कर रहा है उसको अप्रिशिएट किया जाए। तो बच्चे भी ये चाहते हैं कि वो इतना अच्छा रीड आउट कर रहे हैं ऑडियंस के सामने, जिसकी उन्होंने इतनी प्रैक्टिस की है, इतनी रिहर्सल की है, उसको भी रिकग्नाइज़ किया जाए, ऑडियंस जो है वो उसको अप्रिशिएट करे। तो ये एक बहुत अहम फैक्टर होता है बच्चों की मोटिवेशन का कि वो अगली दफ़ा दोबारा Readers Theatre के लिए प्रिपेयर होंगे, दोबारा स्टेज पे आएंगे या दोबारा अपनी क्लास फेलोज़ या क्लास के सामने प्रेजेंट कर सकेंगे।